आज से भरे जाएंगे झारखंड में छब्बीस हजार सरकारी शिक्षक भर्ती के लिए आवेदन। झारखंड में छब्बीस हजार सहायक आचार्य के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी जेएसएससी आज यानी 8 अगस्त से करेगी। आवेदन के इच्छुक उम्मीदवार आयोग की आधिकारिक वेबसाइट J S S C dot N I C dot I N पर उपलब्ध कराए जाने वाले ऑनलाइन आवेदन फॉर्म के माध्यम से आवेदन कर सकेंगे। आवेदन करने की आखिरी तारीख 7 सितंबर 2023 निर्धारित की गई है। अधिसूचना के अनुसार प्राइमरी स्तर कक्षा एक से पाँच के लिए उम्मीदवारों को टेन प्लस टू और अपर प्राइमरी कक्षा सिक्स टू एट के लिए स्नातक होना जरूरी है। साथ ही उम्मीदवारों को झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी जेटेट में उत्तीर्ण होना जरूरी है। झारखंड में 9 और 10 अगस्त को कई इलाकों में होगी बारिश। झारखंड में 9 और 10 अगस्त को बारिश की संभावना है। 9 और 10 अगस्त को चतरा, पलामू, गढ़वा और लातेहार सहित कई इलाकों में बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने इसे देखते हुए झारखंड में येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने कहा है कि यह विक्षोभ का असर है। पलामू प्रमंडल के जिलों में इसका असर दिख रहा है। मंगलवार को झारखंड के उत्तरी हिस्से गोड्डा, साहिबगंज, देवघर, दुमका, पाकुड़, जामताड़ा, गिरिडीह, जामताड़ा, हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, लातेहार, पलामू और गढ़वा में भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार अभी यह मौसम बना रहेगा। 9 अगस्त तक झारखंड में कहीं-कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना जताई गई है। झारखंड में हो रही बारिश के कारण किसानों को थोड़ी राहत जरूर मिली है, लेकिन अब भी झारखंड में हालात बेहद अच्छे नहीं हैं। झारखंड के खूंटी से पीएलएफआई के पांच उग्रवादी गिरफ्तार। झारखंड के खूंटी से बड़ी खबर है। यहां खूंटी पुलिस को सर्च ऑपरेशन के दौरान बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Federation of India PLFI के पांच उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। खबरों को माने तो मुढ़ू थाना क्षेत्र में तलाशी अभियान के दौरान पुलिस ने पीएलएफआई के पांच उग्रवादियों को पकड़ लिया है। पुलिस ने इनके पास से भारी मात्रा में हथियार जब्त किया है। मीडिया की खबरों को माने तो पुलिस ने पकड़े गए उग्रवादियों के पास से देशी कट्टा, जिंदा कारतूस, पीएलएफआई का पर्चा, चंदा रसीद, स्मार्टफोन, बाइक और दस हजार रुपए नकद जब्त किया है। बता दें कि पुलिस ने यह बड़ी कार्रवाई गुप्त सूचना के आधार पर की है।
झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने किया बोकारो के चंद्रपुरा में विभिन्न योजनाओं के उद्घाटन और शिलान्यास। झारखंड के मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने बोकारो के चंद्रपुरा में विभिन्न योजनाओं के उद्घाटन, शिलान्यास एवं परिसंपत्ति वितरण समारोह में शामिल हुए। इस अवसर पर दो सौ बानबे करोड़ से अधिक राशि की सैंतीस योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया गया। साथ ही ग्यारह हजार एक सौ छियासी लाभुकों के बीच 116 करोड़ से अधिक राशि की परिसंपत्ति का वितरण किया गया। मुख्यमंत्री श्री hemant soren ने कहा कि आने वाले दिनों में कई बार ऐसा समय आएगा जब पदाधिकारी आपके द्वार जाएंगे और समस्या का हल करेंगे। उन्होंने कहा कि पूर्व में भी गांव-गांव कैंप लगाकर समस्याओं का समाधान किया गया है। लोकसभा में पास हुआ digital personal data protection bill 2023। Lok Sabha में सोमवार को हंगामे के बीच डेटा प्रोटेक्शन बिल 2023 को मंजूरी दे दी गई, जिसमें डिजिटल व्यक्तिगत डाटा के संरक्षण और व्यक्तिगत डाटा का संवर्धन करने वाले निकायों पर साधारण और कुछ मामलों में विशेष बाध्यता लागू करने का उपबंध किया गया है। देश और दुनिया में लगातार टेक्नोलॉजी का विस्तार हो रहा है, ऐसे में कहीं ना कहीं इसका गलत इस्तेमाल भी किया जा रहा है। कई बार डेटा चोरी के साथ साइबर क्राइम की खबरें सामने आती हैं। इन्हीं सब पर रोक लगाने के लिए सरकार, जी हां, सरकार ने पर्सनल डाटा के प्रोटेक्शन को लेकर बड़ा कदम उठाया है। पिछले दिनों कैबिनेट से मिली मंजूरी के बाद इसे लोकसभा में पेश किया गया था, जो अब निचले सदन से पास हो गया है। इतना ही नहीं, digital personal data protection bill के ड्राफ्ट में प्रस्तावित प्रावधानों का उल्लंघन करने पर जुर्माने की रकम को बढ़ा दिया गया है। यह जुर्माना 500 करोड़ रुपए कर दिया गया है। इसका अर्थ ये हुआ कि अगर कोई आपके डेटा का गलत इस्तेमाल करता है तो उस पर 500 करोड़ रुपए की पेनाल्टी लगाई जा सकती है। IT sector में लगभग 40% नौकरी हो सकते हैं कम, मंदी का दिख रहा असर। मंदी के कारण से विकास रुक रहा है। आने वाले महीनों में IT क्षेत्र में भर्ती पर असर पड़ने की संभावना है। भारत की टॉप IT कंपनियों की पहली तिमाही की आय ने भारत में IT के क्षेत्र में मंदी के संकेत दिए हैं। स्टाफिंग फर्मों के मुताबिक इससे नियुक्ति पर बड़े स्तर पर असर पड़ेगा। मीडिया की खबरों को माने तो स्टाफिंग फर्म एक्सफेनो के आंकड़ों के अनुसार टॉप IT service firm वित्तीय वर्ष 2024 के दौरान पचास हजार से एक लाख कर्मचारियों को नियुक्त करने की संभावना है। यह पिछले वर्ष से ढाई लाख से अधिक की भर्ती से भारी गिरावट है।
वित्त वर्ष 2024 की पहली तिमाही में भारत के शीर्ष पांच IT exporter Tata consultancy services यानी TCS, Infosys, HCL Tech, Wipro और टेक महिंद्रा में औसतन इक्कीस कर्मचारियों की संख्या में गिरावट देखने को मिली है। केवल 10 महीने में तीन लाख शहरों में पहुंची हाई स्पीड 5G सेवा। भारत में 5G network को तेजी से स्टैब्लिश किया जा रहा है। देश में 5G network के शुरू होने के मात्र 10 महीने के अंदर ही तीन लाख शहरों से अधिक इलाकों पर इसकी पहुंच बन चुकी है। खबरों को माने तो देश के 714 जिलों को मिलाकर तीन लाख साइट्स पर 5G सेवा को पहुंचा दिया गया है। यानी अब इन 714 जिलों में हाई स्पीड इंटरनेट सर्विस की सुविधा मिल चुकी है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इस बात की जानकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कू पर दी। उन्होंने कहा कि मौजूदा समय में दुनिया की सबसे तेज 5G service का रोल आउट जारी है और इसी क्रम में 714 जिलों में 5G पहुंच चुका है। भारत में 5G service को पिछले साल 1 अक्टूबर को लॉन्च किया गया था। फिलहाल अभी भारत में केवल दो ही टेलीकॉम कंपनी जियो और एयरटेल ही 5G service को उपलब्ध करा रही है। 24 घंटों में चौवन नए मामले बढ़कर पंद्रह पहुंचा कोरोना का एक्टिव मामलों का आंकड़ा। भारत में कोविड 19 के एक्टिव मामलों में वृद्धि दर्ज की गई। 7 अगस्त 2023 को एक्टिव मामलों की संख्या पंद्रह के आसपास बनी हुई है। 6 अगस्त 2023 की सुबह 8 बजे केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार देश में सक्रिय मामलों की संख्या पंद्रह थी, जबकि 5 अगस्त 2023 को इनकी संख्या पंद्रह रिकॉर्ड की गई थी। स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों को माने तो पिछले 24 घंटों में चौवन नए मामले सामने आए हैं, जबकि 32 लोग कोविड 19 से रिकवर हुए हैं। पिछले 24 घंटों में महामारी से किसी की मौत नहीं हुई है। देश में कोविड 19 से मरने वालों का आंकड़ा पाँच लाख इकतीस हजार नौ सौ अट्ठारह दर्ज किया गया है। इससे पहले 6 अगस्त को सैंतालीस नए मामले सामने आए थे, जबकि 5 अगस्त को 77 नए मरीज मिले थे, जबकि 1 नवंबर 2022 को 1046 नए मामले सामने आए थे। केरल अभी भी सक्रिय मामलों के मामले में सबसे ऊपर है। इसके बाद पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश में मामले सक्रिय हैं।
हैकर भारत को बना रहे सबसे ज्यादा निशाना। सुरक्षा शोधकर्ताओं ने वैश्विक स्तर पर 2023 की प्रथम तिमाही में हैकिंग की घटनाओं में वृद्धि देखी है, जिसमें भारत धार्मिक कारणों से हैक्टिविज्म का प्रमुख लक्ष्य बनकर उभरा है। सोमवार को एक नई रिपोर्ट में इस बात का बड़ा खुलासा हुआ है। साइबर सुरक्षा फर्म क्लाउडसेक के अनुसार 2023 की पहली तिमाही में हैक्टिविज्म परिदृश्य में भारी बदलाव आया। अप्रैल में हैकिंग हमले 35 प्रतिशत बढ़ गए। हालांकि मई में औसत में थोड़ी कमी आई, लेकिन जून में भी ऐसे ही रुझान देखे गए। इसके अलावा रिपोर्ट में बताया गया है कि हैकरों ने 2021 से 2023 तक दुनिया भर में कुल सड़सठ देशों को निशाना बनाया है। इनमें भारत सबसे अधिक लक्षित देश के रूप में उभरा है। इसके बाद इजराइल, पोलैंड, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान का स्थान रहा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी, अब तीन प्रतिशत बढ़कर पैंतालीस प्रतिशत होगा भत्ता। केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द ही महंगाई भत्ते में वृद्धि का तोहफा मिलने वाला है। एक खबरों को माने तो केंद्र सरकार कर्मचारियों का महंगाई भत्ता तीन फीसदी तक बढ़ा सकती है। इसका मतलब है कि महंगाई भत्ता तीन फीसदी बढ़कर पैंतालीस फीसदी होने की संभावना है। खबरों में कहा गया है कि यह वृद्धि एक करोड़ कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को बढ़ाने के लिए है। ऐसे में सभी को पैंतालीस फीसदी डीए या डीआर मिल सकता है। केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाला महंगाई भत्ता और महंगाई राहत हर महीने श्रम मंत्रालय की शाखा लेबर ब्यूरो द्वारा जारी आंकड़ों के आधार पर तय किया जाता है। आसान शब्दों में कहें तो लेबर ब्यूरो हर महीने अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक का डेटा जारी किया करता है। इसी आधार पर तय होता है कि कर्मचारियों का डीए कितना बढ़ेगा। खबरों को माने तो जून 2023 के लिए एआईसीपीआई आईडब्ल्यू इकतीस जुलाई को जारी किया गया था। इसके तहत ऑल इंडिया रेलवेमेंस फेडरेशन की ओर से चार प्रतिशत महंगाई भत्ते में वृद्धि की मांग की जा रही है।